दोस्तों जियो सिम में एक प्रॉब्लम आ रही है कि jio 5G network नहीं आ रहा है। जी हाँ, प्रॉब्लम आ रही है बहुत से फ़ोन में, बहुत से लोगों को प्रॉब्लम आ रही है कि जियो नेटवर्क में 5G नहीं आ रहा है। तो ऐसी प्रॉब्लम अगर आपको भी आ रही तो इस video में आपको बताने वाला हूँ कि आपको क्या करना होगा। मैंने ये प्रॉब्लम को फिक्स कर लिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे ये 5G network आ रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो अगर आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम आ रही तो आपको कुछ स्टेप्स मैं बताने वाला हूँ, आपको फॉलो करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को रीसेट रीस्टार्ट कर देना है। फ़ोन को रीस्टार्ट करेंगे तो मे भी हो सकता है कि ये प्रॉब्लम आपकी फ़िक्स हो जाए, क्योंकि ये प्रॉब्लम मोबाइल में कभी-कभी ग्लिच आ जाते हैं तो ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है। तो अगर आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम आ रही तो आप अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर देंगे तो हो सकता है ये प्रॉब्लम आपकी फ़िक्स हो जाए। लेकिन उसके बाद भी अगर प्रॉब्लम आपकी ये फ़िक्स नहीं हो रही है, नेटवर्क 5G नहीं आ रहा है जियो के सिम में आपके, तो दूसरा आपको सेटिंग्स क्या करना है, आपको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको मोबाइल नेटवर्क पे यानी कनेक्शंस पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको मोबाइल नेटवर्क या डेटा आपको मिल जाएगा। मोबाइल नेटवर्क पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर नेटवर्क मोड आपको दिखेगा। नेटवर्क मोड में आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर 5G आ जाएगा, 4G आ जाएगा, देख सकते हैं एल टी आर और ऑटो कनेक्ट आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको देखना है कि ये सेलेक्ट है कि नहीं है, तो आपको ये सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको बैक हो जाना है। फिर आप देखोगे कि 5G network आपका आ जाएगा। इसके बाद भी अगर दोस्तों नहीं आ रहा है तो क्या करना है कि आपको देखना है कि आपका फ़ोन अपडेट तो नहीं मांग रहा है। अगर आपका फ़ोन अपडेट मांग रहा है तो आपको अपने फ़ोन को अपडेट कर देना है। अपडेट कर देंगे उसके बाद ये प्रॉब्लम आपकी फ़िक्स हो जाएगी। आपको बताना चाहूँगा कि जियो की तरफ से ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है जियो की तरफ से। देख सकते हैं यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क में अगर आप जाएंगे, मैं दिखा देता हूँ आपको, तो यहाँ पर मेरा 5G आ रहा है। देख सकते हैं 5G activate है, फास्ट 5G free delivery यहाँ पर दिखा रहा है। और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो 5G network में जाएंगे अगर कवरेज में, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि 5G मेरा यहाँ पर आ रहा है। आप देख सकते हैं लाइव मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर मेरा सारा कुछ यहाँ पर ओके है, सारा कुछ मेरा देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर पूरा मेरा चल रहा है, देख सकते हैं। इस तरह आप बहुत ही आसानी से 5G network Jio के सिम में आप ला सकते हैं। video में बस इतना ही। video पसंद आए तो video को लाइक और मेरे चैनल Pandey Hacks को सब्सक्राइब करें। Thank you so much दोस्तों।